किसी ने क्या खूब कहा है कि जिन्दगी में कभी भी अगर किसी बुरे दिन से रोबुर हो जाओ तो बस इतना याद रखना कि बुरा दिन है जिन्दगी नहीं मैं जब उत्रानी स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल उत्रानी क्लासेज में फ्रेंट्स आज हम पर्मूटेशन ग्रूप के एर्थ वीडियो लेक्चर पे पहुँच चुके हैं आज हम कुछ नुमेरिक स्वाल करेंगे अना क्योंकि अब तक हमने काफी कुछ कुछ कॉंसेट पढ़ लिया है एक साइटलिक पर्मूटेशन क्या होता है इवेन और ग्या ह होता है जो भी डेफनीशन होती है जितनी भी उसका मुटिप्लाई कैसे होता है साइकल को ट्रांस्पोजिशन में कैसे ब्रेक करते हैं ट्रांस्पोजिशन क्या होता है इन्वर्जन क्या होता था हर एक चीज हमने डिसकस कर लिए तो आज कुछ नुमेरिक स्वाल करते हैं और समझते हैं उसको स्वाल करने के कुछ आसान तरीके हैं समझते हैं एक्जामपल नंबर फर्स्ट एक्स्प्रेश दा पर्मूटेशन एफ उकल टू यह पर्मूटेशन दिया गया है हना 123456 यह इसके एलिमेंट है और इसके इमेज ना 165342 ए जिसमें हर ऐलिमेंट के आगे वाला उसकी इमेज जो साइकल फर्म कर जाता है घर साइकल میں जितनी उसकी डिगरी होती है वहाँ पर हम लेंथ वर्डिंग यूज करते हैं disjoint cycle ऐसे कोई भी दो या तीन या चार cycle जिसमें कोई element common न हो ठीक है वो disjoint cycle होगा last video lecture में हमने सब पर बात कर ली थी ठीक है तो पहले हम f लिख देखे हैं f क्या है 1 2 3 4 5 6 इमेज लिख देते हैं 1 6 5 3 4 2 तो जाइंट साइकल में ब्रेक करना है मतलब इसको अलग-अलग cycle में ब्रेक करके लिख देना है वन की इमेज वन पर है ठीक है तो यह तो एक अलग हो गया हना यह क्या है यह आइडेंटिटी पर्मूटेशन है वन लेंथ के साइकल को आइडेंटिटी पर्मूटेशन करते थे ठीक है अब अब टू की में 6 पे है तो यहां 2 6 लिख दिये 3 की में ते फाइड the फॉर पे है फिर यह ते फिर पोर की में च्री कर सकते थो अ फितलब हम ने अब देखिये ये और नलग हो गया ये टू नलग हो हो गया 354 सौरी अना यह अगर इतना आपको डारेक्ट ना समया तो एक दो इस्टिप हम इसमें और लिख देते हैं देखिए यहां पर इसको साथ लिख दीजिए 2662 यहां पर लिख दीजिए 3454 यह हम देख के लिख रहे हैं कि कि इसकी इमेज किस पर जा रही है क्योंकि तरी उसके वह लिख दिये नियुक्त करके पिर उसको पर मह सकते हैं जैक आए आपका एंसए हैनसर हो गया। ठीक है इसको ट्रांस्पोजीशन के प्रोडक्ट में लिखना है पहले तो इसमें से साइकल जितने हैं उसको अलग-अलग कर लेजिए अब देखिए एस पर यह हो गया इसको यहां पर एस पर टू तो त्री त्री टू यहां पर फॉर फाइब सेक्स फॉर की मेंच फाइफ पर है तो यहां पर शिक्स फॉर फाइब जो लिखा है उसी पर हमने लिख दिया देखिए अब थूआ इसको रियर्रेंज करना होगा इसको इस तर लिख दे रहे हैं एफ इग इगाल टू यह टू त्री त्री टू योग्या फॉर योग्या शिक्स यो यह इस तरह लिखाएगा अना अब देखिए एक चीज हमको पता थी हमने जो लास्ट वीडियो लेक्चर में नोट पढ़ा था उस नोट में हमने समझा था कि जितने लेंध का साइकल होता है उससे एक कम लेंध का वो ट्रांस्पोजिशन देता है ठीक है तो यह दो लेंध यहां पर फॉस्ट वाले मेंबर को दो बाला प्लिख दिया करें ना यह हो गया फॉर सिक्स और यह हो गया फॉर फाइफ ठीक है अगर ना समयाग तो याद करने का तरीका यह आपके तीनों ट्रांस्पोजिशन के प्रोड़क्ट के फॉर्म में हमने इसको ब्रेक कर दिया इसको आई लिखके दिखाते हैं कैसे लिखे हैं देखे क्या था 4,6,5,6,5,4 ठीक है हमने क्या लिखा? 4,6,4,5 देखे 4 की इमेज 6,6 की इमेज 4,4 की इमेज 5,5 की इमेज 4 ठीक है दोनों को combine कर लिजे, देखे 4 की image 6, मिल रहा है, 6 की image 5, देखे, यहां से मिल रहा है, यह दोनों अगर आप cancel कर दो, यहां 5 की image 4, यह मिल रहा है, ठीके, तो इसी को इतना लिख सकते हैं, क्योंकि Transposition में break किये थे, तो एक common जैसे किसी भी चीज़ को break करने के लिए common चीज नही कर लिए, चाय आप इतना लिखो, चाय आप इतना लिखो, चाय आप इतना लिखो, एक ही चीज़ है, ठीके, उसमें कोई गलती नहीं है, तो friends, आज के लिए तना ही, मिलते हैं अपने next video में, तब तक के लिए, स्वस्ते मस रहें, खुश रहें, जाहिंद,